Hello and welcome my dear student, SSC adda 247 पे आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के group d के पहले क्लास की और देखते हैं कि आज के पहले क्लास में हम लोग क्या बेहतर और क्या अच्छा कर पाते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा, प्रयत्न करिए, ट्राई करिए, then crying. प्रयत्न करना ज्यादा अच्छा है रोने से। और शुरू करेंगे टुडेस टॉपिक जीएस जीके के इंपॉर्टेंट सेशन। ये देख लीजिएगा सर, जीएस जीके के इंपॉर्टेंट सेशन। और जिस इंपॉर्टेंट सेशन में हम लोग क्या करने वाले हैं, जिस इंपॉर्टेंट सेशन में हम लोग शुरू करेंगे आज का करेंट आपके जीएस, ठीक है, आज का जीएस शुरू करेंगे। तो आ, ये हाँ आ, ये चीज आज हम लोग शुरू करेंगे। अब देखते हैं कि आज हम लोग क्या बेहतर और क्या अच्छा कर सकते हैं। समस्या यही है कि अब यहां से कुछ दिन चूकना नहीं है, लगना है, धुआंधार ढंग से लगना है। तो क्या शुरुआत किया जाए आज के सेशन की, शुरुआत किया जाए आज के सेशन की और देखा जाए नेशनल केमिकल लेबोरेटरी, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहां है। एकदम उसी लेवल पे जाके पढ़ा जाएगा जिस लेवल पे आपका एग्जामिनेशन है। तो जल्दी जल्दी आंसर करने की कोशिश करिएगा। नेशनल लाइब्रेरी दोस्त ये है आपके पुणे में, और हाँ इसको करंट अफेयर से रिलेट करके देख लेना। इसी पुणे की जो वायरोलॉजी वाली आपकी लेबोरेटरी है उसने ये पुष्टि किया कि केरल में जो एक केस आया है वो मंकी पॉक्स का आया है, इसी पुणे वाली संस्था ने। अगला देखते हैं, किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत के युद्ध में परास्त किया था? याद रखिएगा आपके पेपर का लेवल बहुत ज्यादा हाई नहीं है, आपके पेपर का लेवल बहुत ज्यादा हाई नहीं है। और इसका राइट आंसर है आपके बी ऑप्शन 1526। बिल्कुल इसी में किया था, इसी में इसने तुगल नुमा, ठीक है ना, इसी में इसने तुगल नुमा युद्ध पद्धति का प्रयोग किया था, इसी में इसने उस्मानी विधि का प्रयोग किया था, तुगल नुमा उस्मानी, ये दोनों के दोनों बाबर ने इसी में प्रयोग किए थे। और इब्राहिम लोदी मिडवल हिस्ट्री का वो पहला रूलर है जिसकी युद्ध मैदान में मृत्यु हुई थी, ठीक है ना। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, बताइएगा। England sterling, Vatican City lira, Saudi Arab riyal या स्वीडन मार्क। बहुत सोच समझ के आंसर करना क्योंकि आपका जो लेवल है एग्जाम का वो लगभग ये है, और इस लेवल ऑफ एग्जाम को हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि किस तरीके से हम वेटिकन सिटी लोरा, ये गलत है, ठीक है ना, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलकत्ता और आगरा के बीच पहली, अच्छा देखो जो तुम्हारा अगर रेलवे का एग्जाम है तो क्या ये उस लेवल का क्वेश्चन नहीं है? ये आपके लेवल ग्रुप, क्योंकि देखो उसका ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं महत्व है, ठीक है ना। तो कलकत्ता और आगरा के बीच पहली टेलीग्राफ सी ऑप्शन अठारह सौ चौवन ईस्वी, पहला अठारह सौ चौवन। अगला, औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? बताइएगा, औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र कहां पे स्थित है मेरे भाई? औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र ये आपके स्थित है कहां पे? बी ऑप्शन लखनऊ उत्तर प्रदेश में। कहां स्थित है? लखनऊ उत्तर प्रदेश। अगला देखते हैं, यदि गोलकुंडा किला, मान लो कि तुम्हें गोलकुंडा का किला देखना है और तुम भारत भ्रमण पे हो, और भारत भ्रमण पे हो तो निम्नलिखित में से किस राज्य में आपको जाना पड़ेगा? निम्नलिखित में से किस राज्य में आपको जाना पड़ेगा? सोच समझ के आपको बताना पड़ेगा, सोच समझ के आप बताइएगा निम्नलिखित को किस राज्य में। तो इसका राइट आंसर है आपके सी ऑप्शन आंध्र प्रदेश, ठीक है ना। इसका राइट आंसर क्या बनेगा मेरे भाई? सी ऑप्शन आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर बनेगा, ठीक है ना। सी ऑप्शन आंध्र प्रदेश इसका क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा, ठीक है ना, राइट आंसर बनेगा, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? ये अगला क्वेश्चन, यूनेस्को का मुख्यालय कहां पे है? ठीक है ना, यूनेस्को का मुख्यालय कहां पे है? सोच समझ के बताओ यूनेस्को का मुख्यालय। तो सर यूनेस्को का मुख्यालय आपके ए ऑप्शन पेरिस में, ठीक है ना। यूनेस्को का मुख्यालय कहां पे है? ए ऑप्शन पेरिस में। अगला देखते हैं, राष्ट्रीय पर्यावरण, ये एकदम फिक्स क्वेश्चन है जो हर बार, अच्छा एक बात मैं बताऊं, आज तो इंट्रोडक्शन टाइप की क्लास है और आज मैं सिर्फ ये देखूंगा कि किस पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं। इसको हम लोग कल के बाद मंडे से जो आपकी क्लास होगी उसको एक अलग लेवल पे ले जाकर के देखा जाएगा। और इसका राइट आंसर आपके बनेगा सी ऑप्शन नागपुर, इसका राइट आंसर बनेगा सी ऑप्शन नागपुर। अगला, लंदन किस नदी के किनारे स्थित है? लंदन को पूछता है, वॉशिंगटन को पूछता है, टाइगर, और आपके मिस्र किस नदी के किनारे है। कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आपके पेपर में बनते रहते हैं। लेकिन अच्छा, भारतीय नदियों के किनारे भी कौन से की, जरा बताइए, गुवाहाटी किस नदी के है, वाराणसी किस नदी के है, जालंधर किस नदी के किनारे है, आपके अयोध्या किस नदी के किनारे है। और पूछता अक्सर उनको है जो आपके क्या कहा जाता है करंट में चर्चा में होते हैं। और इसका राइट आंसर आपके बनेगा ए ऑप्शन थेम्स नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, तकनीकी शहर के नाम से किसे जाना जाता है? बताइएगा, तकनीकी शहर के नाम से किसे जाना जाता है, किस शहर को कहा जाता है? सोच समझ के बताओ। तो आप कहोगे सर तकनीकी शहर, ये तो बेंगलुरु को कहा जाता है, सिलिकॉन सिटी से कहा जाता है। और अभी अभी हम लोगों ने अहमदाबाद को यूनेस्को ने और अहमदाबाद शहर को और केरल राज्य को भारत का विश्व में यूनेस्को का सबसे अच्छा पर्यटन स्थलों की 50 की सूची जारी की है। तो वो भी याद रखना कि केरल राज्य को और अहमदाबाद शहर को यूनेस्को ने क्या किया है, अपने 50 उम्दा पर्यटन स्थल वाले शहरों में इसको शामिल किया है। अगला देखते हैं, इनमें से कौन सी मूलतः बिहार की भाषा नहीं है? सोच समझ के बताइएगा, मूलतः बिहार की भाषा नहीं है कौन सी?
सोच समझ के बताओ, मूलतः बिहार की भाषा, तो सर मूलतः बिहार की भाषा अवधी नहीं है सर, ये भाषा तो लखनऊ में बोली जाती है, लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी में बोली जाती है, आपके अवधि में थोड़ी ये बोली जाती है। अगला देखते हैं, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? देखो ये आपके, मैं बताऊं, आपके जो पेपर का लेवल है वो आपका डेप्थ का ज्ञान नहीं चेक करेगा, वो आपका चेक करता है वेरिएशन, कि आपको छोटे छोटे टॉपिक कितने याद हैं, ये चेक करता है आपका वेरिएशन। और इसका राइट आंसर बनेगा B option, S Bandaranaike, S Bandaranaike. अगला, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? एक हिंट दे सकता हूं, वर्गीज कुरियन। और आज पहली क्लास है, कई लोग इस क्लास को आज खोजे होंगे तो शायद उन्हें मिला भी नहीं होगा कि इवेंट कहां पे लगा है, क्या है। लेकिन मेरे भाई मैं आपको बताऊं कि ये क्लास रेगुलर चलेगी शाम साढ़े आठ बजे, जब तक आपका ग्रुप डी का एग्जाम न हो जाए। और राइट आंसर क्या बनेगा? B option, farm dairy farming. Operation flood दूध से संबंधित है और दुग्ध उत्पादन में पंजाब राज्य को सब मतलब कि सबसे ज्यादा फायदा हुआ था। उसी तरह हरित क्रांति में भी, हालांकि इसको गुजरात से जोड़ करके, सॉरी मैंने पंजाब बोला था, थोड़ा सा उसमें सुधार कर लेना, गुजरात, यहां पे आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड बैठाई गई। अगला क्वेश्चन, भारतीय रेल का अनुसंधान तथा विकास प्रभाग कहां है? सर रेलवे का एग्जाम है और ऐसे क्वेश्चन आपसे बनेंगे, और आने वाले कुछ दिनों के सेशन में मैं रेलवे के पेपर में रेलवे के कौन-कौन से क्वेश्चन आते हैं वो आपसे डिस्कस करूंगा, याद रखिएगा, वो आपसे डिस्कस करूंगा। और राइट आंसर बनेगा डी ऑप्शन, लखनऊ। ये फिक्स क्वेश्चन है जो हर बार के एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, वो आपको आंसर करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन, हिंदी के बाद दूसरी सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? बांग्ला, उर्दू, तेलुगु या फिर मराठी? बांग्ला, उर्दू, तेलुगु या फिर मराठी? तो सर इसका राइट आंसर आपके बनेगा ए ऑप्शन, बांग्ला। कौन सा बनेगा मेरे भाई? बांग्ला। अगला क्वेश्चन, भारतीय, अब देखो वही क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा करके आया, जो अब से एक क्वेश्चन जस्ट पहले हम लोग पढ़ रहे थे, वही क्वेश्चन थोड़ा घुमा करके आया। और राइट आंसर इसका क्या बनेगा? लखनऊ, जहां भाषा बोली जाती है अवधी, जहां अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बेगम हजरत महल ने नेतृत्व प्रदान किया था। अगला देखते हैं, किस वर्ष में भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किया गया? किस वर्ष भारतीय भाषाओं का पुनर्गठन किया गया था, यह आपको बताना है। तो सर भारतीय भाषाओं का पुनर्गठन किया गया था, इसका राइट ऑप्शन बनेगा सी, 1956। ठीक है मेरे भाई, 1956। अगला क्वेश्चन, भारत में रेलवे को सामान्य बजट से, अरे यार ऐसे क्वेश्चन देख लेना, आपके पेपर का बहुत कठिन लेवल नहीं आएगा, लेकिन कट ऑफ अच्छा खासा जाएगा।
समझ रहे हो ना? तीन साल से लड़के इस पेपर को भर करके बैठे हुए हैं, तो कहीं भी हल्की सी चूक, ये नहीं कि तुम यूपीएससी लेवल का पढ़ के चले जाओ, रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम है तो उस लेवल पे जाके आपको पढ़ना पड़ेगा। हाँ, ये मत सोचना कि अरे सर कितना आसान है, हम तो इसको उड़ा देंगे। हाँ तुम उड़ा दोगे, मैं जानता हूं, लेकिन जिस अब जहां जरूरत है सुई की, वहां तलवार लेके थोड़ी युद्ध मैदान में उतरोगे यार। चलिएगा अगला क्वेश्चन, भारत में विद्युत रेलगाड़ी का संचालन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ था? इलेक्ट्रिक रेलगाड़ी, एक हिंट कर दूं इस क्वेश्चन में, एक हिंट कर दूं मेरे भाई इस क्वेश्चन में, आप कहोगे सर कर दीजिए, मैं कह दूंगा उस वर्ष आरएसएस की स्थापना हुई थी। सर नहीं पकड़ पाए, एक हिंट और कर देता हूं, उस वर्ष काकोरी कांड, ठीक है, काकोरी कांड हुआ था और राइट आंसर बनेगा आपके ए ऑप्शन 1925। अगला क्वेश्चन, कौरू शहर किसके लिए प्रसिद्ध है? कौरू शहर किसके लिए प्रसिद्ध है? सर कौरू शहर प्रसिद्ध है आपके सी ऑप्शन सैटेलाइट लॉन्च के लिए, ठीक है ना, कौरू शहर सैटेलाइट लॉन्च के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, कौन प्रथम कन्नड़ कवयित्री हैं? साची होनम्मा, कांति, अक्कम महादेवी या फिर गंगा बिका। अब देखो ये क्या क्वेश्चन टफ है? नहीं सर टफ नहीं है, ये बड़ा नॉमिनल क्वेश्चन है, लेकिन अगर हमें आपको याद नहीं है तो फिर ग्रुप डी गया, रेलवे गया, क्योंकि उसमें आपको थियरम नहीं प्रूफ करना है, आपको सिंपल सिंपल क्वेश्चन करने हैं और राइट आंसर बनेगा साची होनम्मा, प्रथम कन्नड़ कवयित्री। अगला, भारत में प्रथम, अच्छा बताओ ये रेलवे ग्रुप डी का सही लेवल चल रहा है ना? यूपीएससी, एसएससी, सीजीएल तो ये नहीं ना कि क्वेश्चन का लेवल एकदम उठा करके पटक दिया जाए, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई। तो भारत में प्रथम टेलीविजन सर ए ऑप्शन उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है ना, देख लो कितना सही चल रहा है। तो भैया सोनू, सुमित, राज्यपाल, शिल्पा, राधा रानी जी बताइएगा। अगला क्वेश्चन, जेम्स बॉन्ड नामक प्रसिद्ध जासूसी कथा के रचनाकार कौन थे? सोच समझ के आंसर करिएगा। जेम्स बॉन्ड नामक प्रसिद्ध जासूसी कथा के रचनाकार कौन थे? तो मेरे भाई रचनाकार हुआ करते थे C Ian Fleming, Ian Fleming. अगला, भारत में आणविक रिएक्टर के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? भारत में आणविक रिएक्टर के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? सोच के बताइएगा। भारत में आणविक रिएक्टर, बच्चा बच्चा भारत का जान रहा है कि भारत को परमाणु संपन्न बनाने वाले कौन बने? होमी जहांगीर भाभा, जिन्होंने जिनके अंडर में सलाह पे परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई थी। किसकी? परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन, कावेरी जल विवाद के निपटारे के लिए गठित कावेरी जल न्यायाधिकरण का गठन। अब देखो क्वेश्चन इजी आते आते एक क्वेश्चन ऐसा आया जो टफ नहीं है, ये कोई मैथ का फार्मूला नहीं है कि तुमको लगा के सॉल्व करोगे तभी आनंद आएगा। ये वो क्वेश्चन है जो सिर्फ सिंपल तुमको किस लेवल पे किया, अगर स्टैटिक डेटा का फैक्ट तुम्हें याद है तो याद है। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि आज से लग जाओ, जब तक रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम डन ना हो जाए आप लगे रहिएगा, मजा ला दिया जाएगा। सर ए ऑप्शन दो जून, ठीक है मेरे भाई, ए ऑप्शन दो जून। अगला क्वेश्चन, इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है या किस राज्य में है?
इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है, यह किस राज्य में है? बताना मेरे भाई। इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है, यह किस राज्य में है? C option Karnataka, C option Karnataka. अगला देखो, रेड स्क्वायर कहां है? मैं कह रहा हूं आपके पेपर के लेवल पे जाकर के मैं वही पढ़ाऊंगा जो आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है ना। तो भैया सब लोग यार थोड़ा लाइक वाइक करते रहो यार। तो सर इसका राइट आंसर आपके बनेगा बी, मास्को। कहां पे है? मास्को में है रेड। अब यहां मोदी जी एक बार गए हुए थे तो इसलिए ये चीजें फेमस है। अगला, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां स्थित है? सोच समझ के बताइएगा। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पे स्थित है? सोच समझ के बताओ कहां पे स्थित है। तो सर विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये स्थित है सर डी त्रिवेंद्रम में। कहां स्थित है? डी ऑप्शन त्रिवेंद्रम में स्थित है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से स्थान से वायु मार्ग द्वारा काठमांडू सर्वाधिक समीप है? ठीक है, वायु मार्ग द्वारा काठमांडू सर्वाधिक समीप है। हाँ, सोच समझ के बताओ मेरे भैया क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा। लिख के दे दे रहा हूं मेरे भाई, इसका राइट आंसर आपके बनेगा सी, गोरखपुर। यहीं से है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आ, आ, योगी आदित्यनाथ जी। अगला क्वेश्चन, इसरो द्वारा अब तक प्रक्षेपित, अब देखो ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पेपर के हिसाब से, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको स्क्रीनशॉट लेना हो लेकर रख लेना, तुम्हारे पेपर में ना पूछे तो तुम कह देना कि सर नहीं पूछा था, कह देना नहीं पूछा, क्योंकि मुझे विश्वास है किसी ना किसी दिन किसी ना किसी सेट में यह क्वेश्चन आपके झलक जाएगा, ठीक है ना। और डेली मैं आपको अब group d का 20 तारीख तक जिनका एग्जाम, जिस भी एग्जाम में जीएस आता है, इस शो से जुड़े रहना। मैं आपको बता रहा हूं कि डेली रात साढ़े आठ बजे आपको एक अलग लेवल पे ले जाके पढ़ाऊंगा। आज तो पहला दिन है इसलिए थोड़ा नॉर्मल चल जा रहा है, नॉमिनल चल जा रहा है। इसका राइट आंसर बनेगा मेरे भाई ए, 10 जनवरी। क्या बनेगा? 10 जनवरी। अच्छा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणु संख्या, देखो ऐसे क्वेश्चन group d में आते रहते हैं, केमिस्ट्री के अक्सर पूछते रहते हैं, और राइट आंसर बनेगा ए, सिल्वर, ठीक है ना। अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं सिल्वर, कॉपर, आयरन, आयरन के कोई दो तुम और के नाम बता दो, अयस्क के नाम बता दो, तो आप कहोगे सर आयरन का हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, एक लिख लीजिए हेमाटाइट, एक लिख लीजिए मैग्नेटाइट, एक लिख लीजिए आयरन पायराइट, जिसे झूठों का सोना कहा जाता है। बात वही है मेरे भैया। अगला क्वेश्चन, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति कौन था? बहुत सोच समझ के बताना, जहांगीर का नहीं पूछा है कि तुम यहां पे अकबर की जगह झट से लगा दो जहांगीर। जहांगीर के दरबार में पहला जो अंग्रेज आया था वो अपनी जगह पे है और ये अपनी जगह पे है। राइट आंसर क्या बनेगा मेरे भाई? ए ऑप्शन, रॉल्फ फिच। और जहांगीर के दरबार में थॉमस रो आया था, हॉकिंस आया था, और ये पीटर मुंडी तो बहुत बाद की बात है, ठीक है। पीटर मुंडी तो बिल्कुल ये शो डेली चलेगा, ये क्लास डेली चलेगी, लिख लो, जान लो, समझ लो, पढ़ लो। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। किसके काल में अलबरूनी भारत आया था? अलबरूनी, अच्छा सर अलबरूनी आया था महमूद गजनवी के काल में। अल महमूद गजनवी का उपनाम क्या है? जितने लोग लाइव हो अगर कोई बता दे। सर महमूद गजनवी को अपने युग का अरस्तु कहा जाता है। ये तुम्हारे पेपर का बड़ा, अपने युग का अरस्तु कहा जाता है महमूद गजनवी को, ये बात याद रखना। अरे महमूद गजनवी उसको कहा जाता है यार मोहम्मद बिन तुगलक को, क्षमा करना, वो महमूद महमूद मोहम्मद बिन तुगलक को अपने युग का अरस्तु कहा जाता है। एक करेक्शन करवाया हूं, ध्यान दे देना, ठीक है ना। महमूद गजनवी को तो सर बुत सिकन कहा जाता है। बुत मतलब होता है मूर्ति तोड़ने वाला, मूर्ति भंजक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, उस देश का नाम बताइए जिसने विकिपीडिया के, इनके देश के खिलाफ विकिपीडिया ने दो बार कुछ गलत छाप दिया, कहा रुको तुम्हें तुम्हारी औकात दिखा देते हैं, और तुरंत चाइना ने कहा हटाओ इसको अपने देश से बाहर निकालो। चाइना ने तुरंत क्या कर दिया, विकिपीडिया के संस्करण को ही अलग कर दिया, लंका लगा दो, लंका लगा दो। अगले क्वेश्चन पे जाओ मेरे भाई। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ इस बात का प्रमाण देता है कि पृथ्वीराज तृतीय पूरी दुनिया को जीतना चाहता था? ऐसे क्वेश्चन झलकेंगे तुम्हें तुम्हारे पेपर में। रेलवे ग्रुप डी इतना बड़ा एग्जाम नहीं है, लेकिन एक बात आपको लिख के दे देता हूं, छोटे छोटे ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि लगता है साला होश उड़ गया, क्या पढ़ के आए थे, क्या एग्जाम में आ गया, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर आपके बनेगा सी ऑप्शन, ताज उल मासिर, पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो इसका रहेगा आंसर, ठीक है ना। यहां से हटा देना, इंग्लिश वाले से इसका आंसर ले लेना। पृथ्वी पृथ्वीराज रासो लिखा किसने था? सर इसी के दोस्त चंदवर दाई ने, इसी के दोस्त चंदवर दाई ने। आई ऐसे दोस्त थे जो हमको लगता है दोस्ती में सबसे पहली बार ये वाला सलाह देने वाला कौन था? Everything is fair in love and war, प्यार और मोहब्बत में सब जायज है, ये कहने वाले कोई और नहीं चंदवर दाई थे। चढ़ा दिए होंगे पृथ्वीराज को, अरे चलो तुम संयोगिता से शादी करो, जो होगा हम देख लेंगे, माहौल बना देंगे, ठीक है ना, वही बात है। अगला देखो, एक उपग्रह में एक अंतरिक्ष यात्री द्वारा गिराया गया चम्मच, ये है आपके ग्रुप डी का लेबल, ये है आपके ग्रुप डी का लेबल। हैशटैग लगा देता हूं। साइंस में एक टॉपिक आता है मेरे भाई कि साइंस और उसके कारण, वो आपसे पूछता है, बस यार वही आपको खेलना है। राइट आंसर क्या बनेगा मेरे भाई? सी, ये continue to follow the motion of satellite, वही गोल गोल चक्कर लगाएगा। तुम लोग भी कॉलोनी का चक्कर लगाए हो ना, तो समझ लो वो वाले चम्मच तुम हो और तुमको एक किसी के चक्कर में गिर गए तो गोल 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 चक्कर लगाते रह जाओगे। अगला देखो, बिजली का संचालन करने वाले अधिकांश घोल अम्ल, क्षार और किसके बने होते हैं? अब सही अंदाजा लग रहा है कि कहां पे क्या खेलना है। यार एक रिक्वेस्ट आप सबसे करूंगा, सब लोग शेयर कर दो, ये हम लोग के 40-42 क्वेश्चन जाते जाते हमारे मैक्सिमम स्टूडेंट टच कर जाने चाहिए। और इसका राइट आंसर बनेगा मेरे भैया सी ऑप्शन, साल्ट, लवण, अम्ल, क्षार और लवण। अगला क्वेश्चन, दिल्ली के किस सुल्तान ने सिरे की किले की स्थापना की थी? अच्छा जरा हमें बताना कि ये एतमाद उद दौला, एतमाद उद दौला, एतमाद उद दौला का मकबरा किसने बनवाया था? एतमाद उद दौला का मकबरा किसने बनवाया था? जरा हमें यह बताना, अलई दरवाजा किसने बनवाया था? अलई दरवाजा किसने बनवाया था? और जरा हमें यह बताना, दारुल सिफा, दारुल सिफा ये इतिहास में किस शासक ने बनवाया था? तीन आपके सामने क्वेश्चन है, तीनों के आंसर करके दिखाओ। तीन क्वेश्चन, तीनों के आंसर करके दिखाओ। लिख लो भैया। सर अलई दरवाजा ये तो बनवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, क्वेश्चन का आंसर भी सही है, अलाउद्दीन खिलजी। दारुल सिफा को बनवाया था फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने। और सर एतमादुद्दौला का मकबरा उसी की लड़की नूरजहां ने बनवाया था। किसने बनवाया था? नूरजहां ने बनवाया था। अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। बिजली के माध्यम, देखो ऐसा क्वेश्चन आया करे तो आपको डरना नहीं है, आपका एग्जाम नजदीक है, आपको एक अलग लेवल पे जाके पढ़ना चाहिए। बिजली, ये क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले लेना। और ये क्लास डेली शाम को साढ़े आठ बजे आपके railway group D के एग्जाम तक मैं आपका साथ दूंगा। और देख लेना पूरी, अभी तो इसमें करंट अफेयर मुझे लाना है, अभी मुझे इसमें स्टैटिक जीके पढ़ाना है, लेकिन group d निकलवाना है। कसम खाओ मेरे साथ कि आज से 17 अगस्त तक उड़ा के रख दोगे तुम लोग group d को, इस बात की कसम खा के आगे बढ़ना है। खैर, इसका राइट आंसर क्या बनेगा मेरे भाई? ए, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। उस, अरे यार इलेक्ट्रो, अब गैल्वेनाइजेशन वो तो जंग बचाने वाली बात हो गई, जंग लगना, जंग लगना संक्षारण का उदाहरण है। अच्छा एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा आता है, लोहे पे जंग लग जाए तो उसका भार बढ़ जाता है या फिर घट जाता है, यह सोच के बताना है। अगला क्वेश्चन, आप मुस्लिम लीग का प्रथम निर्वाचन का अधिकार कब मिला था? सोच समझ के बताओ, मुस्लिम लीग का प्रथम निर्वाचन का अधिकार कब मिला था? यार बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन और बचे हैं और यार इसके लिए तुम लोग को लगना पड़ेगा। आओ हाँ, देखो 1912 में सर भारत की राजधानी जो थी वो कलकत्ता से हट के सर दिल्ली बन गई थी। एक पॉइंट जो आपके पेपर में खूब पूछता है, दिल्ली। 1909 में सर मार्ले मिंटो रिफॉर्म आया था। क्या आया था मेरे भाई? मार्ले मिंटो रिफॉर्म, या फिर इसको आप लोग कहते हो मेरे भैया सुधार, इसको कहते हो। 1907 में सर जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी वो दो भाग में टूट गई थी, एक नरम दल और एक गरम दल। और सर आंसर होगा 1906, ये है इसका राइट आंसर। अब खेलो, एक नए लेवल पे ले जाओ इसको। अगला क्वेश्चन, तो इसी ऑप्शन इसका करेक्ट है। 1909 मुस्लिम लीग को प्रथम निर्वाचन का अधिकार मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म के थ्रू मिला था, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म। अगला क्वेश्चन, हंटर आयोग की नियुक्ति कब की गई थी? हंटर आयोग की नियुक्ति कब की गई थी? एकदम सोच समझ के बोलना, गलत नहीं होना चाहिए, याद रखना। सर हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी जलियांवाले बाग हत्याकांड के बाद। लेकिन तीन बातें बताऊंगा, गांठ बांध लेना, आपके पेपर में एक लाइन पूछ सकता है।
जलियांवाले बाग हत्याकांड के लिए अंग्रेजों ने हंटर आयोग बनाया, भारतीयों ने कौन सा आयोग बनाया लिख के बताओ। तो याद रखना, मैं यहां पे भारतीय लिख दे रहा हूं, भारतीयों ने जो आयोग बनाया उसका नाम था तहकीकात समिति। क्या नाम था मेरे भाई? तहकीकात समिति। रेलवे ग्रुप डी का पेपर है कि तहकीकात समिति किसके लिए बनी थी, तो भारतीयों के लिए बनी थी तहकीकात समिति, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, अच्छा जलियांवाला बाग हत्याकांड, इससे एक क्वेश्चन और बनता है कि इसके बाद ही आपका असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था, वो एक पॉइंट है। अगला, हंटर आयोग की नियुक्ति। अगला, ब्रिटिश सरकार ने कलकत्ता से दिल्ली राजधानी कब ट्रांसफर किया था? हो, चलो बताओ, ब्रिटिश सरकार ने कलकत्ता से राजधानी कब ट्रांसफर किया था? यार एक ना अपने लेवल पे जाके खेला करो, उड़ा दिया करो क्वेश्चंस को। तो सर ब्रिटिश सरकार ने घोषणा की थी, ये ट्रांसफर यहां पे हुआ था। और यहां पे क्या हुआ था सर? यहां पे मेरे भैया सिर्फ घोषणा हुई थी, उसने बोला कि कब ट्रांसफर किया गया था। आप अपने पेपर में यही छोटी सी गलती कर करके अपने आप को डुबो देते हो, समाप्त कर देते हो, खत्म कर देते हो। ये नहीं होना चाहिए। 1905 में आपको एक पॉइंट दोहरा लो, मैं जानता हूं आपको याद है, लेकिन मेरे भैया आप इस 20 दिन में ना मैं कोई कमी, कोई कोताही, कोई अवसर नहीं छोड़ना चाहता। 1912, 1919 में सर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था। सभी लड़कियां याद रखना, 1919 में ही आपको वोट देने का अधिकार मिला था। ये रेलवे का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है कि महिलाओं को वोटिंग का राइट कब मिला था, तो 1919 में मिला था। अगला क्वेश्चन, किसके द्वारा परि, अब देखो करंट अफेयर तो आपके सेशन में रहेगा, तो जब मैं डेली रात में साढ़े आठ बजे ये सेशन चलेगा तो आपको जीएस के साथ करंट अफेयर को भी उसमें ऐड करूंगा, तभी जाकर के बात बनेगी, तभी जाकर के सिलेक्शन होगा। राइट आंसर मेरे भाई बन जाएगा आपके बी ऑप्शन, सीबीएसई। सीबीएसई की वर्तमान में अध्यक्ष का नाम कोई बता दे जो करंट अफेयर पढ़ रहा हो। पिछले कौन थे मैं बता रहा हूं, विनीत जोशी थे। वर्तमान में कौन है मुझसे पूछो सर, निधि छिब्बर का नाम लिख दीजिए, ठीक है ना, निधि छिब्बर का नाम लिख दीजिए, ये है निधि छिब्बर है। अगला क्वेश्चन मेरे भाई, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कब लागू हुआ था? एक चीज पढ़ने का एक तरीका यह भी है, मान लो तुमको इसका आंसर नहीं याद है, ठीक है चलो कोई बात नहीं, भगवान थोड़ी हो यार, जीएस का कोई भगवान नहीं होता, ना मैं ना आप, मैं भी जीएस का एक छात्र हूं, कोई टीचर नहीं हूं। वैसे जीएस सीखने की चीज है, निरंतरता की चीज है। राइट आंसर इसका क्या बनेगा? सी ऑप्शन, 1919, ठीक है ना। और 1916 में इंपॉर्टेंट क्या हुआ था? Indian National Congress plus Muslim League एक हो गई थी। 1918 में सर वो आपके रोलेट एक्ट लिख दीजिए। 1908 में सर, 1908 में भारत के सबसे कम उम्र के खुदीराम बोस जी, ठीक है ना, खुदीराम बोस जी, आपके प्रफुल्ल चाकी जी, ये जो थे वो सबसे कम उम्र में फांसी पे चढ़े। निम्नलिखित में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल, अब जरा आंसर करो, महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल को कब आ, क्या आ, मैनेज किया, बताइएगा, आंसर करके दिखाओ भाई। महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को, ठीक है ना, कब मैनेज किया? तो इसका राइट आंसर है आपके सी ऑप्शन, अहमदाबाद हड़ताल, ठीक है ना, अहमदाबाद।
अगर आपसे पूछ देता महात्मा गांधी का प्रथम कृषक आंदोलन कौन सा है, कृषक आंदोलन, तब आप क्या आंसर कर देते कि सर महात्मा गांधी का पहला कृषक आंदोलन है खेड़ा। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस जगह अक्षय पात्र मिड डे मील किचन का उद्घाटन किया? Akshaya Patra mid day meal kitchen का उद्घाटन वाराणसी में किया है। अभी ये पांच दस दिन पहले की घटना है, जरूर याद रखना। अगला देखो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाले पहले अंग्रेज का कौन थे? पहला अंग्रेज पूछ रहा है ना सर, जॉर्ज यूल था, ठीक है। अब चूंकि दूसरे सब्जेक्ट का टाइम हो गया इसलिए मुझे ये चार क्वेश्चन जल्दी खत्म करने पड़ेंगे। अगला क्वेश्चन, विश्व शांति फोरम 2022 का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया है? सोच समझ के बताइएगा, विश्व शांति फोरम कहां पे इसका आयोजन किया गया है? भैया बहुत सोच समझ के ग्रुप डी की तैयारी करनी है, इस बार उड़ा देना है ग्रुप डी को, छोड़ना नहीं है ग्रुप डी को। और इसका राइट आंसर बनेगा मेरे भाई सी, चाइना में, ठीक है ना। कहां पे किया गया है? चाइना में। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध पुरातत्ववेदा इतिहासकार, एक आपसे निधन का क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। अब वो निधन का क्वेश्चन ये रहेगा और इसका राइट आंसर आपके बनेगा बी ऑप्शन बांग्लादेश। इसका राइट आंसर क्या बनेगा मेरे दोस्त? बी ऑप्शन बांग्लादेश। अब आज के लिए इतना ही, लेकिन मेरे वो हर दोस्त जो ग्रुप डी का एग्जाम देने जा रहे हैं, मेरा एक आपसे रिक्वेस्ट है, ये है आपके लिए ई बुक, ये है मेरे दोस्त आपके लिए ई बुक, और इस ई बुक को मेरे दोस्त आप Y one eight two S code के साथ आज परचेस कर लो। इसमें 4000 से ज्यादा क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन मैं यहां पे आपके साथ डिस्कस करूंगा, हर क्वेश्चन मैं यहां पे आपके साथ डिस्कस करूंगा और देखूंगा कि क्या लेवल रहेगा ग्रुप डी का। आपके पूरे जीएस जीके की जिम्मेदारी हमारी, मैं, लेकिन ये Y182S से आप अड्डा स्टोर से ले करके ऑफ पे लेके, यार ये ना बहुत गया तो 150-60 रुपए के आसपास जाएगा। ई बुक है यार, लेकिन ना डेली 100 क्वेश्चन 200 क्वेश्चन इसमें से सॉल्व करो यदि आप सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो। आपको डेली इसमें से 100-200 क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जिन चीजों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो thank you so much my dear students, अपना और अपनों का ध्यान रखना, अड्डा के ऐप को डाउनलोड कर लेना, और अगली क्लास प्रतिभा मैम की है, प्लीज प्रतिभा मैम की क्लास में सभी मूव करें। धन्यवाद मेरे दोस्त, थैंक यू सो मच।